Vestibular bulb, next organ vestibular bulb present रहता है external genitalorgans में। ये जो इसकी पोजीशन रहती है वो बाईलेटरल रहती है वेजाइनल ओरिफिस के, और ये एक टाइप का इरेक्टाइल टिश्यू है, इरेक्टाइल टिश्यू है जो इरेक्शंस का काम करता है। तो जब ये इरेक्ट होगा तो सिंपल सी बात है कि जो वेजाइनल ओरिफिस है या जो vagina की स्ट्रक्चर है उसके अंदर कॉन्ट्रैक्शन आएगा। जब कॉन्ट्रैक्शन आएगा तो कॉन्ट्रैक्शन के पीछे जो कॉन्ट्रैक्शन का जो बैक रहता है या जो बेस रहता है वो रहता है कि कोई ना कोई उसमें मसल्स की जो मूवमेंट है वो प्रेजेंट रहती है। तो इसके अंदर जो मसल की मूवमेंट जो मोस्टली प्रेजेंट रहेगी वो रहेगी बल्बोकैवर्नोसस मसल की। तो बल्बोकैवर्नोसस मसल्स है, इसको अदर नाम से भी जानते हैं बल्बो स्पॉन्जियोसम मसल्स। ये मेल में भी प्रेजेंट रहता है और फीमेल में भी प्रेजेंट रहता है। जो मेन अगर vestibular bulb की बात करें तो ये एक टाइप का इरेक्टाइल टिश्यू है। इरेक्टाइल टिश्यू यानी कि इसके अंदर ब्लड का फ्लो आता है, ब्लड से ये इरेक्टाइल होता है और ये वेजाइनल ओरिफिस या वेजाइनल का जो स्ट्रक्चर है, इंट्राइटस है, उसको कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करता है। अब ये बल्ब कहाँ प्रेजेंट रहेगा, तो एक अपन ने टर्म सुनी होगी वेजाइनल vestibular. वेजाइनल vestibular क्या है, जो इनर लिप होता है वल्वा के अंदर, जो इनर लिप होता है उस एरिया को वेजाइनल vestibule बोलते हैं। एक टर्मिनोलॉजी सामने आती है vestibulodynia. Vestibulodynia क्या है, क्रोनिक पेन और डिस्कम्फर्ट। एक टाइप का क्रोनिक पेन है या डिस्कम्फर्ट है जो कहाँ प्रेजेंट रहता है, ये रहता है sir vulva. Vulva, vulva means कि जो आउटर पोर्शन है vagina का और जो लेबिया माइनोरा के इनर लिप्स होते हैं उस एरिया को बोलते हैं vestibule, और vestibule का डिस्कम्फर्ट vestibulodynia कहलाता है। ये बहुत सारे इसके पीछे रीजंस हो सकते हैं। जो vestibulodynia है ये फीमेल्स के अंदर लिबिडो या जो सेक्सुअल एक्साइटमेंट है उसको कम कर देता है, तो इसका इलाज होना ज़रूरी होता है। ये प्रेजेंट कहाँ रहती है vestibular bulb, तो सर ये रहता है जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसके बीनेत रहता है, vestibular की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसके बीनेत ये प्रेजेंट रहता है। अब और ये आगे ये रहता है फ्रंट में रहता है किसके, बार्थोलिन्स ग्लैंड के। बार्थोलिन्स ग्लैंड अपन ने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था। अब ये इनकॉर्पोरेटेड रहेगा किसके साथ, बल्बोकैवर्नोसस मसल। इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया भी था। बल्बोकैवर्नोसस मसल्स इसका मेन फंक्शन रहता है कॉन्ट्रैक्शन का। ये मान लो वेजाइनल इंट्राइटस है, है ना, तो ये क्या करेगा, इसको वेजाइनल इंट्राइटस है जो वो बल्बोकैवर्नस मसल्स को मीडियली सेपरेट करेगी, है ना। तो ये आ गया आपका बल्बो कोवर्नस मसल। जब इस मसल्स के अंदर जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो जो वेजाइनल का जो इंट्राइटस है, ये वेजाइनल इंट्राइटस पे प्रेजेंट रहता है, तो ये इंट्राइटस कॉन्ट्रैक्ट होगा, है ना। तो जो बल्बो कोवर्नस मसल्स है वो वेजाइनल इंट्राइटस को कॉन्ट्रैक्ट करने का काम करता है ड्यूरिंग सेक्सुअल एक्टिविटी, इंटरकोर्स या फिर एक्साइटमेंट। ये बल्बो कोवर्नोसस मसल्स या बल्बोस्पॉन्जियोसस मसल्स मेल के अंदर भी प्रेजेंट रहता है। तो मेल में जब ये प्रेजेंट रहेगा तो कहाँ रहेगा सर? ये रहेगा पेनिस का जो बेस है, पेनिस के बेस पे ये सराउंडिंग इसको कवर करता है, है ना, राउंडली, और ये कंट्रोल करता है किसको? इजेकुलेशन को और यूरिन पास आउट को, ठीक है। तो ये इजेकुलेशन और यूरिन पास आउट दोनों को कंट्रोल करेगा। कौन सा? बल्बो स्पॉन्जियोसम मसल। अब सर ये होमोलोगस मेन आता है कि होमोलोगस, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कौन सा ऑर्गन किसके होमोलोगस है, तो ये होमोलोगस रहेगा बल्ब ऑफ पेनिस के। जो बल्ब ऑफ पेनिस होता है वो क्या होता है कि एक बॉटम पोर्शन, बॉटम पोर्शन यानी पेनिस, ये पेनिस, पेनिस का ये बॉटम पोर्शन, बॉटम पोर्शन और बेस, पेनिस के बेस और बॉटम पोर्शन है उसको बल्ब ऑफ पेनिस कहते हैं। ये लोकेटेड होता है अबव द स्क्रोटम और, और ये कंपोज्ड होता है, बंडल्स होते हैं टिश्यू के उनसे, है ना। तो बंडल ऑफ टिश्यू इसको कंपोज करते हैं, तो ये इसको बोलते हैं bulb of penis. Next homologous होता है कॉर्पस स्पॉन्जियोसम। कॉर्पस स्पॉन्जियोसम और कॉर्पस कवर्नोसम, है ना, कवर्नोसा। जब पेनिस का स्टडी करेंगे तो उसके अंदर आएगा। तो जो कॉर्पस स्पॉन्जियोसम है वो क्या करता है कि वो मेल की जो यूरिथ्रा होती है, यूरिथ्रा की ये एक सराउंडिंग स्ट्रक्चर का निर्माण कर देता है, फॉर्मेट करता है, एक प्रोटेक्शन लेयर मान लो, या इसके एक टिश्यू का एक सराउंडिंग स्ट्रक्चर बना देता है। ये सराउंडिंग स्ट्रक्चर क्या करती है कि ड्यूरिंग इरेक्शन, है ना, इरेक्शन टाइम में ड्यूरिंग इरेक्शन ये यूरिथ्रा को इंटैक्ट रखने का काम करती है, ओपन रखने का काम करती है। तो इसको ओपन रखने का मेन पर्पज ये है कि इजेकुलेशन है, वो इजीली परफॉर्म हो जाए, है ना। अगर ये इरेक्शन, क्योंकि ड्यूरिंग इरेक्शन ब्लड फ्लो बढ़ता है इसमें कॉर्पस कॉर्पस स्पंजोसम में, तो ब्लड फ्लो से इंटरनल प्रेशर क्रिएट होता है और वो प्रेशर यूरिथ्रा को भी क्लोज कर सकता है। तो ये एक टाइप का प्रोटेक्शन लेयर या टिश्यू का जो शीथ है वो फॉर्मड करने का फॉर्मड करती है, जो यूरिथ्रा को इंटैक्ट रखता है ड्यूरिंग इरेक्शन, और ये हेल्प करता है इजेकुलेशन के अंदर। ओपन रखना इजेकुलेशन में हेल्प हो गया। रही बात hemorrage की, तो इसमें अगर इसमें इंजरी हो जाए, कोई ट्रॉमा हो जाए या चाइल्ड बर्थ के दौरान, तो इसमें ब्रिस्क hemorrage यानी तेज़ रक्तस्राव होने के चांसेस रहते हैं। तो ये था vestibular bulb, जो होमोलोगस होता है बल्ब ऑफ पेनिस के, और ये बायलेटरली प्रेजेंट रहता है, और ये रहता है vestibular एरिया के अंदर, और जिसमें बार्थोलिन ग्लैंड के आगे प्रेजेंट रहेगा, और इसमें कंटिन्यूस पेन और डिस्कम्फर्ट होना vestibulodynia कहलाएगा। और ये बस vestibular bulb में इतना ही। Thank you.